अस्सलाम वालेकुम। हाय दोस्तों, आप सब कैसे हैं? अल्लाह करम से आप सब भी ठीक होंगे। आप सबकी दुआ से हम भी ठीक हैं। इधर मैं सभी सामान रख ली हूँ बनाने के लिए। सबसे पहले मैं चाय पत्ती यहाँ पे रख ली हूँ। एक गिलास पानी ले ली हूँ, गुड़ ले ली हूँ, काली मिर्च, लौंग, इलायची, अदरक ले ली हूँ। इधर मैं नमक ले ली हूँ, स्वाद अनुसार नमक डालूँगी। एक नींबू ले ली हूँ, विक्स ले ली हूँ। ये रेसिपी के लिए नींबू और विक्स बहुत फ़ायदा करता है। सबसे पहले मैं अदरक और काली मिर्च, लौंग, इलायची को कूट लेती हूँ। ये रेसिपी यहाँ पे मैं कूट ली हूँ। ये रेसिपी ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, ये बहुत फ़ायदा करता है। कूट ली हूँ मैं अदरक, काली मिर्च, लौंग, इलायची को। चलती हूँ गैस के तरफ। गैस को मैं चालू कर दी हूँ, एक छोटा पतीली रख दी हूँ। इसमें मैं एक गिलास पानी डाल देती हूँ। इसी गिलास से मैं दो गिलास पानी डालूँगी। एक गिलास पानी मैं डाल दी हूँ और इसमें मैं एक गिलास और पानी डाल देती हूँ। टोटल मैं दो गिलास इसमें पानी डालूँगी। इसमें मैं एक गिलास और डाल देती हूँ। इसमें मैं चाय पत्ती डाल देती हूँ। चाय पत्ती ज़्यादा नहीं डालूँगी, एक चम्मच मैं इसमें चाय पत्ती डालूँगी। आधा आधा चम्मच मैं दो बार डाली थी, इसलिए एक ही चम्मच समझिएगा। इसमें मैं एक चम्मच चाय पत्ती डाल दी हूँ। ऐसे मैं उबाल लेती हूँ। उबाल आ गया है इसमें, आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। इसमें मैं कुटे हुए अदरक, लौंग, इलायची, काली मिर्च डाल देती हूँ। इसमें मैं गुड़ डाल देती हूँ। आप शक्कर भी इसमें यूज़ करते कर सकते हैं, पर गुड़ ज़्यादा फ़ायदा रहता है। ये मेरे अब्बा की रेसिपी है। जब सर्दियाँ होती थी तो इसी तरह उन्हें बना के पिलाते थे। इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दी हूँ। इसे मैं अच्छी तरह पका लेती हूँ। ये सर्दियाँ तो शुरू हो गई हैं। अभी सर्दी में खांसी, बुखार, सर्दियाँ सब भी रहता है। ये रेसिपी बहुत फ़ायदा करता है। ये रेसिपी ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। छोटे बड़े सभी पी सकते हैं। अगर बच्चे एक डेढ़ साल के हैं तो उनको एक से डेढ़ चम्मच पिला सकते हैं और बड़े को तो दिन में दो बार ज़रूर पीना चाहिए। बहुत सेहत के लिए बहुत फ़ायदा रहता है। इसे मैं अच्छी तरह पका ली हूँ और इसको मैं गैस पर से उतार लेती हूँ। इसे अच्छे से पकाना है ताकि जितना भी अदरक, लहसुन, अदरक, काली मिर्च, लौंग, इलायची का रख रहे उतना निकल जाए। इसे मैं गैस पर से ही उतार ली हूँ। ये चार कप ले ली हूँ। चारों कप में मैं इसे रख लेती हूँ। इसको मैं छान लेती हूँ। ये बहुत फ़ायदा करता है। जब हम सबको सर्दी खांसी होती थी तो इसी तरह हमारे अब्बा बना के पिलाते थे। बहुत जल्दी सर्दी खांसी चले जाता था। गले में दर्द रहता है वो भी चले जाता है। बहुत फ़ायदा करता है। मुझे तो ये बहुत पसंद है। चार कप में मैं छान ली हूँ। अब दो कप में मैं नींबू डालूँगी, नींबू का रस। नींबू मत डाल दीजिएगा, सिर्फ रस ही डालिएगा। दो कप में मैं नींबू का रस डाल दी हूँ।
आई दो कप में मैं विक्स डालूँगी। विक्स तो बहुत फ़ायदा करता है, छोटे बड़े को सभी को बहुत फ़ायदा करता है। हमारे सेहत के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है। सर्दियाँ, सर्दी में तो अक्सर करके खांसी, सर्दी, बुखार हो जाती है तो ये ज़रूर पीना चाहिए। अब मैं दूसरे कप में डाल देती हूँ। ये गर्म ही डालेंगे तो जल्दी पिघल जाएगा, ठंडा रहेगा तो नहीं पिघलेगा। इसको मैं अच्छी तरह चम्मच से चला देती हूँ ताकि अच्छी तरह पिघल जाए विक्स भी। विक्स अच्छी तरह पिघल गया है, इसे मैं अच्छी तरह चला दी हूँ। अब मैं नींबू को भी चला देती हूँ ताकि नींबू भी अच्छी तरह मिक्स हो जाए। ये गर्मे गर्म पीजिए, बहुत फ़ायदा करता है। सभी को मैं निकाल ली हूँ प्लेट में। आज की मेरे वीडियो आप सबको अच्छा लगे तो कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि मैं इसी तरह नई नई वीडियो लाती रहूँ। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये रेसिपी ज़रूर बना के ट्राई करिएगा।